हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको मटर की कतली बनाना बताएँगे। उसके लिए हमें चाहिए 200 ग्राम मटर, हरा मटर उबाल करके इस तरह से पेस्ट बना लीजिए। इस तरह से देखिए पेस्ट बना लीजिए एकदम चिकना। ये 200 ग्राम मटर है 200 ग्राम चीनी पाउडर है, पाउडर बना लीजिए आप चीनी का। 100 ग्राम खोआ 100 ग्राम घी, आधा चम्मच हमारा इलायची का पाउडर, छोटी इलायची का पाउडर। ये 10 से 15 बादाम टुकड़ा कटा हुआ है छोटे छोटे पीस में काटिए। और ये ऑरेंज का थोड़ा सा छिलका क्रश करके आप ले लीजिए, आधा चम्मच। आइए इसमें दो चम्मच, करीबन एक चम्मच, बड़ा चम्मच से हम घी डालेंगे कढ़ाई में। ये देखिए मावा जो है उससे हम इस तरह से क्रम्बल करके चूर करिए इस तरह से और डाल दीजिए। चूर करके डाल दीजिए। ऐसे कम ही में हम भुनेंगे। फ्लेम कम में ही आप होंगे इस तरह से दो चम्मच इस तरह से चीनी डाल देंगे। ये देखिए बादाम डाल दीजिए इसमें इस तरह से। इसे भी हम मिला लेंगे इस तरह से। देखिए देखिए इस तरह से हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। देखिए इस तरह से ठंडा होने के लिए हम इसे निकाल करके एक साइड रख देंगे। अब हम इसमें कढ़ाई में फिर से ये हमारा जो बचा हुआ घी है उसे हम डाल देंगे। इस तरह से घी डालने के बाद थोड़ा गर्म हो जाएगी। ये देखिए, ये हम मटर का पेस्ट इसमें डाल करके अच्छी तरीके से भून लेंगे। ये देखिए तरीके से हम अच्छे तरीके से भून लेंगे।
देखिए, इस तरीके से हम इसे भूनेंगे। देखिए, इस तरह से हम अच्छी तरीके से इसको भून लेंगे। इसे हम लगातार चलाते रहेंगे, ये कढ़ाई में सट्टा नहीं दे। जब भी आप इसे भूने, मोटी ही कढ़ाई में भूने, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा। इस तरह से ये देखिए अच्छे तरीके से भून गया है। इससे छह से सात मिनट भूनना है इस तरीके से। ये देखिए, अब इसमें हम चीनी पाउडर, देखिए इस तरह से हम देखिए इस तरीके से लगातार इसे हमें चलाते रहना है, इसमें लम्स नहीं पड़ना चाहिए। इस तरह से लगातार चलाना है। चीनी, ये देखिए, ये नींबू इस तरह से ऑरेंज का छिलका हमने क्रश करके रखा तो उसे भी हम डाल दिए हैं। ये इलायची पाउडर भी डाल दीजिए आधा चम्मच। उसके बाद इसे लगातार आप चलाइए, तो ये पैन पर लग जाएगा। देखिए हमारा मटर भुन गया है। ये देखिए, ये कढ़ाई से चिपक नहीं रहा है, तो समझिए ये अच्छी तरीके से आपका तैयार हो गया है कतली बनने के लिए। अब हम इसे ठंडा थोड़ा कर लेंगे, उसके बाद फिर कतली बनाना शुरू करेंगे। इसे हम थोड़ी देर ठंडा कर लेते हैं। हमारा पेस्ट ठंडा हो गया। आपको इतना ठंडा करना है कि आपका हाथ नहीं जले, इतना हल्का गर्म होना चाहिए।
इतना नहीं, अब हम इसे एक प्लास्टिक शीट में इस तरह से रख लेंगे। ये देखिए, इस तरह से। इसमें हम पहले से थोड़ा घी लगा लिए हैं, इस तरह से इसको हम ये देखिए, इस तरह से अपना इस तरह से डो बना लेंगे। इस तरह से देखिए, इसे हम बीच में रख लेंगे। इस तरह से हम हल्के हाथों से हम बेलेंगे। हम प्लास्टिक को ही घुमा करके इस तरह से बेलेंगे, एक जैसा एक बराबर। ऐसा नहीं कि एक साइड से मोटा हो गया, एक साइड से पतला हो गया, एक जैसा एक बराबर। ये देखिए इस तरह से हम इसको चौड़ा ही थोड़ा बेलेंगे, गोल नहीं करेंगे। इस तरह से। हल्का सा चौड़ाई में देखिए, देखते हैं इस तरह से। देखिए, इसे हम इस तरह से खोल देंगे। देखिए, हल्का इस तरह से। ये देखिए, हमने स्टफ करने के लिए अपना खोआ इस तरह से, इस तरह से इस प्लेट में भी घी लगा के इस तरह से रोल करें। हमें खोआ ज़्यादा नहीं भूनना, कढ़ाई में ज़्यादा भूनने से खोआ ड्राई हो जाएगा। अब हम इस तरह से इसे पीस से, से सेंटर से काट लेंगे इस तरह से। उसके बाद इस तरह से हम इसको रख करके ऐसे इस तरह से रोल कर लेंगे। देखिए, इस तरह से हमारा रोल हो गया है। इसे अब हम थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए 10 मिनट फ्रिज में हम रख देंगे। कतली सेट हो गया है, अब इसे हम काट लेंगे। इस तरह से प्लेट आप रख लीजिए, उल्टा करके आप अच्छे तरीके से काट पाइएगा। इस तरह से आप देखिए, इसे इस प्लेट में निकाल लेंगे इस तरीके से। इस तरीके से भी रख सकते हैं। देखिए, इस तरीके से भी रख सकते हैं। देखिए, ये हमारा मटर का कतली तैयार है। आप खाइए, अपने दोस्तों को खिलाइए और हमारा वीडियो देखना ना भूलें। Thank you.